हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार कंपनी के बारे में जिसने यहाँ पर शॉकिंग रिजल्ट यहाँ पर क्वार्टर वन के प्रेजेंट किए हैं। और बात करें यहाँ पर हम deepak fertilizers के बारे में। आपने ऐसे रिजल्ट अब तक नहीं देखे होंगे जो इस कंपनी ने रिजल्ट दिखाए बहुत ही अच्छे हैं और जिनके पास शेयर अवेलेबल है उनको तो लॉटरी की तरह ही बेनिफिट्स अभी यहाँ पर मिलेंगे। तो आप भी यहाँ पर इस कंपनी के रिजल्ट देख सकते हैं कितने अच्छे, कहाँ पर कंपनी ने ग्रोथ की है, कैसे रिजल्ट एक्चुअली अच्छे होते हैं वो भी समझ में आएगा। और आपके पास deepak fertilizers हो या ख़रीदना चाहते हैं तो भी आपको रिजल्ट हेल्पफुल साबित होंगे। तो वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को पूरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। कंपनी तरफ से जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट किए गए उसके अंदर मेजरली जो सबसे इम्पोर्टेंट इन्होंने जो सब्जेक्ट यहाँ पर डिसाइड किया वो है रिजल्ट का। बाकी अदर कोई पॉइंट पर उन्होंने यहाँ पर दोस्तों डिस्कस नहीं किया गया है। और एक ख़ास बात कि इस कंपनी का बिजनेस काफ़ी यूनिक है, क्योंकि फर्टिलाइजर्स के बिजनेस में इसने जो यहाँ पर क्वालिटी हासिल की है वैसी क्वालिटी आपको बहुत ही कम कंपनियों के पास देखने को मिलेगी। अब जो हम नंबर देख रहे हैं ये इन लैक्स में है और कंपनी के नंबर थोड़े आपको यहाँ पर ऐसा कंफ्यूज कर सकते हैं कि कंपनी अभी लॉस में है, बाद में प्रॉफिट में कैसे आ गई, वो ऐसा लग सकता है। बट आप देखिए ये जो इनकम है ना, इनकम देखकर जज मत कीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर अभी लॉस कह देंगे इस कंपनी के अंदर हो गया बोलकर, क्योंकि नंबर बहुत से ऐसे डिफरेंट है और आपको देखकर समझ में आ जाएंगे। जून महीने में 2021 में पिछले साल कंपनी ने कितना कमाई की थी तो 69,065 लैक्स, वो घटकर 62,169 लैक्स हो चुकी है। तो ईयरली बेसिस पर कंपनी का इनकम का जो यहाँ पर परफॉर्मेंस है वो डाउन है, बट आप डिटेल आगे देखेंगे तो आप शॉक हो जाएंगे। आप यहाँ पर उसी तरीके से मार्च महीना 2022 का और ये जून महीना 2022 का बोलते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर, तो इधर देखिए 58 यहाँ पर जो कंपनी का 58,610 लैक्स का जो इनकम था वो बढ़कर 62,169 हो चुका है यहाँ पर deepak fertilizers का। तो company quarter on quarter basis पर स्ट्रॉन्ग बट ईयरली बेसिस पर डाउन। तो यहाँ पर अभी ये टोटल एक्सपेंसेस एंड टैक्सेस वगैरह ये डिडक्ट होने के बाद नेट प्रॉफिट कंपनी के पास कितना है देखिए आपको पता चल जाएगा। पिछले साल कंपनी ने नेट प्रॉफिट कितना कमाया था, ओनली 4,630 लैक्स, और इधर कितना हो गया 10,073 लैक्स। तो कंपनी ने डबल से भी बड़ा धमाका यहाँ पर कर दिया है नेट प्रॉफिट में ईयरली बेसिस पर। एंड आप ये क्वार्टरली देखिए, ये क्वार्टर जो यहाँ पर फोर के रिजल्ट मार्च महीना 2022 के बोल तो पिछले रिजल्ट उसमें 6492 लैक्स में कंपनी की जो यहाँ पर प्रॉफिट की ग्रोथ थी वो बढ़कर 10,073 लैक्स हो चुकी है। तो deepak fertilizers ने पूरा यहाँ पर दोस्तों धमाकेदार रिजल्ट प्रेजेंट किया। और यहाँ पर अर्निंग पर शेयर देखिए किधर यहाँ पर आपको नजर आएगा 4.51 का अर्निंग पर शेयर मार्च आ, मार्च महीना नहीं जून 2021 के महीने में बोल तो पिछले साल, और इस साल 8.35 और ये देखिए क्वार्टरली बेसिस पर 5.38, 8.35। तो अर्निंग पर शेयर कितना स्ट्रांग इंप्रूव हुआ है आप समझ सकते हैं। ये इतने अच्छे और ज़बरदस्त रिजल्ट है ना, आप देखकर ज़रूर यहाँ पर चौंक गए होंगे। और उसी तरीके से इसके कंसोलिडेटेड रिजल्ट की बात करें, यहाँ पर भी इस कंपनी ने उतना ही तेज़ रिटर्न कमा कर दिया है जितना हमने वहाँ पर अभी स्टैंड लोन में देखा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरे फिगर्स आउटस्टैंडिंग है दोस्तों और लाजवाब परफॉर्मेंस deepak fertilizers ने प्रेजेंट किया। हर वक्त कंपनी के स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखने के बाद ही हम डिसीजन लेते हैं कि कंपनी के रिजल्ट कैसे रहे। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि प्योरली deepak fertilizers ने जो कमाई की है वो बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त है। अभी डिटेल्स और भी डिस्कस कर लेते हैं कंपनी की। यहाँ पर दोस्तों आप समझ सकते हैं कि अच्छे रिजल्ट आने का नतीजा उतना ही अच्छा रहता है। और इस कंपनी ने पैसे भी देखिए कैसे कमा कर दे दिए निवेशक को। एक साल में इसके रिटर्न यहाँ पर अप्स एंड डाउन वाले ज़रूर है, बट कमाई बहुत अच्छी है। और इसकी लॉन्ग टर्म की जर्नी देखिए पाँच सालों में कहाँ से कहाँ आया है। सौ रुपये से भी नीचे चलता था, आज सात सौ पर है। तो पैसा बना या नहीं बना आप डिसाइड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो आज अपर सर्किट इस स्टॉक ने पकड़ लिया, बोल तो आगे जाकर बड़ी ग्रोथ इस कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो इसका फिफ्टी हाई यहाँ पर है देखिए जो सात सौ चौबीस रुपये का, और वो भी आज ही यहाँ पर इसने अचीव करने की कोशिश की है। आज इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टेक खरीदा गया है, वो भी यहाँ पर 56% और 4 लाख क्वांटिटी निवेशक ने खरीद कर रख ली। बहुत ही बड़ी क्वांटिटी खरीदी गई। देखिए एक एक बार लोग डेढ़ डेढ़ लाख क्वांटिटी खरीद रहे हैं, बोले तो बड़ा माल उठाया जा रहा है deepak fertilizers में। और इन्होंने प्रेस रिलीज कर कर आज जो यहाँ पर इनके रिजल्ट आए उसकी डिटेल प्रेजेंट की है। और कोई शेयर गिरवी है क्या, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है ना। तो आप देख सकते हैं कि इसके शेयर गिरवी है 27%। तो आप यहाँ पर इसमें सोच समझ कर निवेश कर सकते हैं। जो डिटेल थे वो मैंने आपके आगे रखे हैं और आप यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से डिसाइड भी कर सकते हैं। मैं कहूँगा लाजवाब कंपनी ने नेट प्रॉफिट ग्रोथ कर कर दिखाई। Thank you so much.